नमस्ते मित्रों, आप सभी को हमारे YouTube channel hub of history archaeology and museology में हार्दिक स्वागत है। आज हम लोग Ancient History और Archaeology के PYQ और MCQ को सॉल्व करेंगे, जो आगामी NTA UGC द्वारा आयोजित NET/JRF परीक्षा के लिए काफ़ी उपयोगी साबित होगी। इस वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी से आग्रह है कि ऐसे वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, अपने सुझाव कमेंट बॉक्स में अवश्य करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। चलिए शुरू करते हैं प्रश्न संख्या एक से। प्रश्न संख्या एक, निम्नलिखित में से कौन पुरास्थल मध्य पुरापाषाणकालीन संस्कृति का प्रतिनिधित्व करता है? Which of the following sites represents middle palaeolithic culture? Option A Senuwar, option B Jhusi, option C Sarai Nahar Rai और ऑप्शन डी कालपी। वीडियो को पॉज कीजिए और इसका आंसर सोचिए। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी कालपी। अगर हम लोग सेनुआर की बात करते हैं तो ये बिहार के रोहतास में जिले में पड़ता है और यहाँ पर खुदाई वीरेंद्र प्रताप सिंह करवाते हैं 1986 से 90 तक और ये एक नियोलिथिक साइट है और यहाँ पे फार्मिंग के एविडेंस मिले हैं। और हम झूसी की बात करते हैं तो ये प्रयागराज यूपी में पड़ता है, ये भी एक नियोलिथिक साइट है, ये भी यहाँ से भी फार्मिंग के हमें एविडेंस मिलते हैं। सराय नहर राय की बात करते हैं तो एक Mesolithic site है, यहाँ से ह्यूमन रिमेन्स मिलते हैं, ये भी एक यूपी का साइट है। और कालपी की बात करते हैं तो ये मिडिल पेलियोलिथिक साइट आ जाता है, इसलिए इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी। चलिए अगले प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या दो, आज उपजाए जाने वाले अनाज और दाल का गंगा घाटी में काल निर्धारण क्या था? Cereals and pulses grown today were being produced in Ganga plain during option A 1000 to 1500 BC, option B 500 to 1000 BC, option C 2500 to 1500 BC, option D 3000 to 3500 BC। Video को पॉज कीजिए और इसका आंसर सोचिए। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी 2500 टू 1500 बीसी। इसका साक्ष्य हमें बिहार के चिरान से मिलता है, जहाँ से धान, मूंग, जौ, गेहूं, मंसूर इत्यादि के हमें एविडेंस प्राप्त होते हैं। और इसका लगभग टोटल 9 कार्बन डेटिंग किया गया था, कार्बन 14 डेटिंग, जिससे उसका डेट लगभग 1800 टू 1200 बीसी के अप्रॉक्स आता है, जिसका ओवरऑल स्टार्टिंग पीरियड देखा जाए तो 2500 बीसी माना जाता है। चलिए अगले सवाल की ओर आगे बढ़ते हैं। संख्या तीन, हाथी वेल अनुभाग के नाम से ज्ञात प्रतिनिधि अनुभाग कहाँ अवस्थित है? The representative section known as Hathi Vel section is located at option A Datwari, option B Chirki, option C Niwasa और ऑप्शन डी गंगावाड़ी। वीडियो को पॉज कीजिए और इसका आंसर सोचिए। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी निवासा से। आप इस फिगर से देख सकते हैं कि इसके उत्खनन साइट का लोकेलिटी 5 है, जहां पर एक लेफ्ट बैंक जो प्रवरा रिवर है वहां पे एक हाथी वेल का भी फिगर आपको दिखाई दे रहा होगा साइड में। चलिए अगले सवाल की ओर आगे बढ़ते हैं।
प्रश्न संख्या चार, तोबा राख प्रतिवेदित है। Toba ash has been reported in first Son घाटी से, सेकंड बेलन घाटी से, थर्ड वसुंधरा बेसिन से, फोर्थ ताप्ती घाटी से। ऑप्शन दिया गया है एक और दो, ऑप्शन बी दो और तीन, ऑप्शन सी तीन और चार और ऑप्शन डी एक और तीन। चलिए वीडियो को पॉज कीजिए, यहाँ पर इसका आंसर सोचिए। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी एक और तीन, सोन घाटी से और वसुंधरा बेसिन से। यहाँ से आप देख सकते हैं कि जो तोबा ऐश होता है वो एक प्रकार का वोल्केनिक ऐश है और ये हमारे इंडियन पेनिनसुला में भी मिलता है, जो कि लगभग क्वाटनरी सेडिमेंट से प्राप्त होता है। तो देखते हैं यहाँ पे कौन कौन से साइट हैं। तो एक है Son valley of north central India, दूसरा अगर देखा जाए तो आपका है कुकाडाई रिवर एट बोरी महाराष्ट्र, तीसरा है Son in the central Narmada valley, चौथा है Mahanadi in Brahmani river basin, पांचवा है गो-, गोगू पढ़ू किरनी एंड गुरुवारा, अगला है Vasundhara and Nagavali river basin और उसके बाद है सेगिरेलू रिवर बेसिन आंध्र प्रदेश। तो ये सारे इससे हमें तोबा ऐश प्राप्त हुए हैं। चलिए अगले सवाल की ओर आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या पाँच, भारत में पालिश किए गए नवपाषाणकालीन उपकरण का पहला अंगीकृत खोज किसके द्वारा किया गया? The first recorded discoveries of polished Neolithic tools in India were made by first Wheeler, second Le Mesurier, third Cunningham, fourth Theobald. इस ऑप्शन दिया गया ऑप्शन ए एक और दो, ऑप्शन बी एक और तीन, ऑप्शन सी तीन और चार और ऑप्शन डी दो और चार। यहाँ पे वीडियो पॉज कीजिए और इसका आंसर सोचिए। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी दो और चार। एच पी ले मेसुरियर जो है वो 1860 में प्रयागराज यूपी के तोरस घाटी से इनको नवपाषाणकालीन उपकरण मिलते हैं जो कि पॉलिश्ड किए गए हैं और विलियम थियोबाल्ड को भी मिलते हैं और ये सोन और दामोदर रिवर का 1847 के अप्रॉक्स में ये उस, एक्सप्लोरेशन इनका कंप्लीट होता है। और ये एक प्रकार के जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया जो समय का ब्रिटिश गवर्नमेंट का पार्ट था उसके ये एक अधिकारी थे। चलिए अगले प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या छः, निम्नलिखित पुरास्थलों में से कौन प्रागैतिहासिक चित्रकारी के लिए प्रसिद्ध है? Which of the following sites are famous for prehistoric paintings? First Balochistan में Mehrgarh, Mehrgarh in Balochistan. Second France में लेसेक्स, थर्ड तुर्की में कैटल ह्यूक और फोर्थ स्पेन में अलतमीरा। ऑप्शन दिया गया ऑप्शन ए दो और चार, ऑप्शन बी दो और तीन, ऑप्शन सी चार और एक और ऑप्शन डी एक और तीन। वीडियो को पॉज कीजिए और इसका आंसर सोचिए।
इसका सही जवाब है ऑप्शन ए दो और चार। अगर हम लोग बात करते हैं फ्रांस में लेसेक्स की, तो यहाँ पे हम लोग छः सौ से ज़्यादा वॉल और सीलिंग पेंटिंग्स मिले हैं और यहाँ पे एक वेरजेर वैली करके पड़ता है वहाँ के केव से, और इसको खोज 1940 में की गई थी। और अगर हम लोग अल्तमीरा की बात करते हैं, ये स्पेन में पड़ता है और यहाँ पे चारकोल पेंटिंग की गई है और ये लगभग 1868 में इसकी खोज खोज हुई थी। बात करते हैं अगर बलूचिस्तान में मेहरगढ़ की, तो यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि प्री हड़प्पन सिविलाइजेशन से यहाँ पे हमें एग्रीकल्चर के एविडेंस प्राप्त होते हैं। और वही अगर हम लोग बात करते हैं तुर्की के कैटल ह्यूब की, तो ये एक नियोलिथिक सेटलमेंट है और काफ़ी बड़ा सेटलमेंट है। चलिए अगले प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या सात, निम्नलिखित पुरास्थलों में से कहाँ गैरिक मृदभांड और चित्रित धूसर मृदभांड के बीच एक स्पष्ट कृष्णा लोहित मृदभांड का स्तर है? There is a distinct B R W level between the O C P and P G W levels at which site? First Kaitha, second Noh, third Atranji Khera, four Gilund. Option दिया गया ऑप्शन ए एक और दो, ऑप्शन बी दो और तीन, ऑप्शन सी तीन और चार और ऑप्शन डी एक और चार। यहाँ पे वीडियो पॉज कीजिए, इसका आंसर सोचिए। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी दो और तीन। अगर हम लोग पी जी डब्ल्यू की बात करते हैं तो ये पेंटेड ग्रे वेयर इसका फुल फॉर्म है। ओ सी पी की बात करते हैं तो ऑकर्ड कलर्ड पॉटरी है और बी आर डब्ल्यू की बात करते हैं ब्लैक एंड रेड वेयर है। अगर हम लोग ओ सी पी और पी जी डब्ल्यू की बात करते हैं तो ये एक ब्रॉन्ज सेटलमेंट की बात है, ब्रॉन्ज एज की बात है। और वही हम लोग बात करते हैं बी आर डब्ल्यू की, तो ये आयरन एज का पार्ट है। और हम लोग देखते हैं कि नो और अतरंजी खेड़ा से हमें ये एविडेंस प्राप्त होते हैं। कायथा की बात करते हैं तो यहाँ से बफ वेयर मिलते हैं और प्लेन रेड वेयर मिलते हैं, जबकि वही गिलुंद की बात करते हैं जो कि आहार संस्कृति का एक archaeological site है, तो यहाँ से बी आर डब्ल्यू और मिलते हैं, मगर उस पर श्वेत रंग से चित्रकारी की गई है जो कि इसका मेन फीचर है। चलिए अगले सवाल की ओर आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या आठ, गंगा के मैदानी इलाकों के उन पुरास्थलों की पहचान करें जहां से लोहे का प्रारंभिक इस्तेमाल प्रतिवेदन हुआ है। Identify sites of Ganga plain from where early use of iron is reported. First Malhar, second Malwa, third Dadupur और फोर्थ कोल्डिहवा।
ऑप्शन है ऑप्शन ए एक और दो, ऑप्शन बी एक और तीन, ऑप्शन सी दो और तीन, ऑप्शन डी दो और चार।
यहाँ पे वीडियो पॉज कीजिए और इसका आंसर सोचिए। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी एक और तीन। मल्हार और दादूपुर से हमें लोहे के इस्तेमाल के प्रारंभिक साक्ष्य प्राप्त होते हैं। चलिए अगले सवाल की ओर आगे बढ़ते हैं।
प्रश्न संख्या नौ, हड़प्पाकालीन नगरों में मुहर बनाने के लिए प्रयुक्त सामग्री की पहचान करें। Identify materials used for making seals in Harappan cities are first चांदी, सेकंड फेयंस, थर्ड लोहा, फोर्थ लैपिस लाजुली। ऑप्शन दिया गया ऑप्शन ए एक और दो, ऑप्शन बी दो और तीन, ऑप्शन सी तीन और चार, ऑप्शन डी एक और दो। यहाँ पे वीडियो पॉज कीजिए और आंसर सोचिए। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए एक और दो। हमें चांदी के मुहर भी प्राप्त होते हैं और फेंस के भी मुहर प्राप्त होते हैं। जबकि हम लोग हड़प्पा आयरन की बात करते हैं तो आयरन जो है, आयरन एज उस समय नहीं था, उस समय ब्रॉन्ज एज भी चल रहा था। और अगर हम लोग लैपिस लाजुली की बात करते हैं तो इसको लाजवर्द भी बोलते हैं हिंदी में, और ये एक मनका के रूप में, एक सेमी प्रीसियस स्टोन के रूप में यूज होता था। तो ज़्यादातर यहाँ पे चांदी के मुहरे और फेंस, मतलब जिसको कांचली मिट्टी का बना हुआ बर्तन बोल सकते हैं, वहाँ उसके साक्ष्य हमें प्राप्त हुए हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या दस, मध्य भारत के जिन पुरास्थलों से कृष्णा लोहित मृदभांड स्तर से लोहा पाया जाता है उसकी पहचान करें। Iron is found at B R W level at sites in central India are first Nagda, second Eran, third Bhimbetka, fourth Sonabhir. Option दिया गया ऑप्शन ए एक और दो, ऑप्शन बी एक और तीन, ऑप्शन सी एक और चार और ऑप्शन डी तीन और चार। वीडियो पॉज कीजिए और इसका आंसर सोचिए। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए एक और दो। नागदा और एरन से हमें कृष्ण लोहित मृदभांड स्तर पाए जाते हैं और ये एक आयरन एज से संबंधित पार्ट है, जो कि देखा जाए तो भारत के मध्य भारत और दक्कन वाले क्षेत्र से हमें कृष्ण लोहित मृदभांड, जिसको बी आर डब्ल्यू भी मिलता है, और साथ ही साथ हमें आयरन एज के भी एविडेंस मिलते हैं। दिलीप कुमार चक्रवर्ती जो है ये यहाँ पे बताते हैं कि यहाँ के जो लो-, लोहे के उपकरण है उसकी जो तिथि है वो काफ़ी प्राचीनतर है और यहाँ पे नागदा और एरन का जो उल्लेख है काफ़ी उल्लेखनीय है विशेष रूप से। तो आज के लिए इतना ही। आप सभी से नम्र निवेदन है कि अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और इससे संबंधित कोई भी अगर pdf चाहिए तो हमारे TELEGRAM channel Hub of HAM में ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले क्लास में। आप सभी का धन्यवाद।